प्रणाम भाई जी। तुम कब आए? हम तो चौबीस तारीख को ही आ गए थे। आप पहले आ गए थे। सब ठीक ठाक है ना? जी। वाह वाह। मेरा तो रिजर्वेशन का भी प्रॉब्लम रहता है ना। अकेले आए थे। रिजर्वेशन नहीं था भाई जी। बाप रे बाप रे, पूछिए मत, कितना भीड़ था गाड़ी में, हे भगवान। अब सोचे हैं कि जब भी जाएँगे तो पहले ही तीन चार महीना पहले ही टिकट ले लेंगे, क्योंकि ये बर्दाश्त से बाहर है। यार आजकल पता नहीं बहुत भीड़ होने लगी है गाड़ी में। गाड़ी में इतनी क्यों भीड़ होती है मुझे तो पता ही नहीं चलता है। ख़ास करके बिहार के ट्रेन में तो सबसे ज़्यादा भीड़ मैंने भी देखी है। चार महीना पहले भी आप टिकट ले लो, उससे भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। टिकट ले लो, रिजर्वेशन भी है, लेकिन फिर भी उसमें इतनी भीड़ रहती है जिसका रिजर्वेशन नहीं रहता है वो भी आ जाता है। देखिए भाई जी, हम तो मज़दूर आदमी हैं, आते हैं गांव से शहर में काम करने के लिए। आप लोग तो बड़े आदमी हैं, आप लोगों को तो गांव शहर दोनों जगह जो है सो काम धंधा है, तो आप लोगों को कोई दिक्कत नहीं है। हम लोग तो बहुत गरीब आदमी हैं। अब उस बॉगी में बाथरूम जाओ, लेटरिन जाओ, मुंह धोने जाओ, गेट पर जाम, नीचे लोग सोते रहते हैं, मतलब बहुत बुरा हाल। खास करके इस सीज़न में तो सबसे ज़्यादा बुरा हाल रहता है, पता नहीं कैसे क्या होगा। और इतनी ट्रेनें चला भी दी है, फिर भी बिहार और यूपी के ट्रेन में इतनी भीड़ क्यों होती है, आज तक मैं भी नहीं समझ पाया। बैठो। हाँ हाँ, बैठते हैं बैठते हैं। नहीं वो, वो बात नहीं है, आपका इज्जत करता हूँ ना, आपकी इज्जत है, समाज में भी है, आप बहुत बड़े आदमी हैं, आप मददगार आदमी हैं, आपसे बढ़ के कौन होगा, इसलिए आपकी इज्जत करना हमारा फर्ज है। हम बैठ जाएंगे तो ठीक है, लेकिन बैठना कोई हमारे लिए अच्छा नहीं लग रहा है, क्योंकि आपके सामने हम बैठेंगे, बाप रे बाप रे बाप रे, आप कितना मदद किए हैं हुए हैं हमको, बाप रे बाप, पूछिए मत भाई जी। ठीक है, आप कहते हैं तो।
बैठो, बैठ जाते हैं, बैठ जाते हैं भाई जी। जी भाई जी जी भाई जी, आपका आदेश है तो बैठ गए, लेकिन हमारी हिम्मत नहीं है कि हम आपके सामने में बैठें। बाप रे बाप। देखो यह तुम्हारा बड़प्पन है। नहीं, कोशिश तो करना चाहिए कि बिना रिजर्वेशन के चलना बड़ा मुश्किल होता है। और गाड़ी में जो दुर्दशा होती है पूछो मत। ओहो, बहुत बुरा हाल, बहुत बुरा हाल, क्या मैं बताऊं। आप साधारण आदमी है भाई जी। अच्छा अच्छा, बाप, आपका नाम तो चारों तरफ फैला हुआ है। इतना ही नहीं भाई जी, आपने जो हम लोगों पे उपकार किया हुआ है वो कभी नहीं हम लोग भूल सकते हैं भाई जी। आप ही थे ना भाई जी जो हमारा सामान अंदर हो गया था और कोई देखने वाला नहीं था, आप अकेले थाना पर जाके लड़े थे। हम कैसे भूल सकते हैं भाई जी। भाई जी, बड़ा आदमी बड़े होता है। आप सिर्फ धनवान ही नहीं हैं, दिल के अमीर हैं भाई जी। जो दिल का अमीर होता है ना, उसी की इज्जत समाज करता है। तुम मुझे मानते हो, मेरी इज्जत करते हो, लेकिन लेकिन अब वो ज़माना नहीं रहा। जी भाई जी जी, अब बहुत कुछ बदल गया है भाई। कोई छोटा कोई बड़ा नहीं है, सब एक जैसा है। खास करके जो अमीर लोग हैं उनकी एक श्रेणी हो जाती है, किसी भी जाति धर्म के हों। अब ये सब भावना मत रखो। ठीक है, तुम बहुत अच्छे हो, समझदार हो, तुम वफादार हो, मेरी इज्जत कर रहे हो, मैं मानता हूँ ये अच्छी बात है, पर अब गया, अब न रहे हो पीने वाले, अब न रही वो मधुशाला। और मन लगा के काम करो, दिन दुगुनी रात चौगुनी तुम्हारी तरक्की हो, यही मेरी तरफ से दुआ है। तुम अच्छे हो।